राजस्थान से बड़ी खबर ये निकल कर आ रही है कि राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की कांग्रेस में अब क्या भूमिका होगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। इसी को लेकर सभी के मन में सवाल है, लेकिन किसी को अभी तक ये नहीं पता चला है। इस बीच सचिन पायलट का कांग्रेस में क्या भविष्य होगा, इसको लेकर एक बार फिर मुद्दा सुर्खियों में आ चुका है। दरअसल कई तरह की चर्चा सामने आई है। खबर सामने आई है कि सचिन पायलट को कांग्रेस का कार्यकारिणी अध्यक्ष या महासचिव बनाया जा सकता है। इसके लिए लगातार राहुल गांधी दबाव भी बना रहे हैं। इस पर फैसला जल्द हो सकता है, लेकिन अहमद पटेल के अस्वस्थ होने के कारण इन सभी फैसलों पर मोहर नहीं लग पाएगी। बहरहाल इस तरह की चर्चा सही होती है तो सचिन पायलट का राजस्थान से कनेक्शन कट हो जाएगा और केंद्र की राजनीति में सचिन पायलट को शिफ्ट कर दिया जाएगा। इस बीच देखना होगा कि सचिन पायलट को अगर कार्यकारिणी अध्यक्ष या महासचिव बनाया जाता है तो पायलट इन शर्तों पर ही वापस आए थे या भविष्य में भी कोई अहम जिम्मेदारी सचिन पायलट को राजस्थान में दी जा सकती है। इसी के साथ हम आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव में हार को लेकर कांग्रेस के अंदर शुरू हुए घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। पार्टी के असंतुष्ट नेता जेहार को आधार बनाकर पार्टी नेतृत्व पर निशाना साध रहे हैं। वहीं पार्टी ने सख्त रूप अपनाना शुरू कर दिया है। पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर सवाल उठाने वाले सांसद फुरकान अंसारी को कुछ कारण बताओ नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया है। इस बीच बड़ी खबर ये आई है कि राहुल गांधी के अध्यक्ष बन सकते हैं। कांग्रेस ने ऐतिहासिक बदलाव करते हुए फैसला लिया है कि नए अध्यक्ष का चुनाव डिजिटल होगा। इसके बाद ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के डिजिटल आईडी कार्ड जारी करने की कवायद शुरू हो गई है। कुछ लोगों का मानना है कि अगर राहुल गांधी कांग्रेस की सियासत में वापस लौटते हैं तो ये दर्शाता है कि कांग्रेस राहुल गांधी न केवल बल्कि सबसे लोकप्रिय भी है। अगर वे अध्यक्ष पद के दावेदार बनते हैं तो वे सेंट्रल इलेक्शन अथॉरिटी को पूरी चुनाव प्रक्रिया समय अनुसार करनी होगी, जिसमें बेल्ट वोटिंग शामिल होगी। आपको बता दें कि कांग्रेस के नियमित अध्यक्ष के चुनाव होंगे तो अंतरिम अध्यक्ष Soniya Gandhi की जगह लेगा। नए नियमित अध्यक्ष कार्यकारिणी से दो साल का होगा। हाल ही में Soniya Gandhi को अंतिम अध्यक्ष बनाया गया था, क्योंकि राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।